बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो सभी प्यारे बच्चे जल्दी जल्दी फटाफट सेशन में ज्वाइन हो जाएं। और आज का टॉपिक तो आप लोगों ने देख लिया होगा। आज बच्चों हम बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है जगत मोनेरा, इंग्लिश से बोलेंगे Kingdom Monera, ठीक है। तो सभी प्यारे प्यारे बच्चे मुझे जल्दी से बताएं, क्या आप मुझे देख और सुन पा रहे हो? और क्या जल्दी से सब लोग तैयार हो गए हो? ठीक है, क्योंकि आज का टॉपिक तो बेटा बहुत शानदार टॉपिक है। जगत मोनेरा के बारे में आज मैं आपको ऐसी ऐसी चीजें बताऊंगा जो कि आप खुद मानोगे कि वाकई में सर ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें थी, ठीक है। सो आज मैं आपको जगत मोनेरा, ठीक है, जगत मोनेरा के लक्षण बताऊंगा, जगत मोनेरा का वर्गीकरण बताऊंगा और जगत मोनेरा बच्चों कैसे पढ़ना है वो सारी चीजें आज हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो सब लोग जल्दी जल्दी आ गए हो, फटाफट मुझे रिप्लाई करो, यस सर, नो सर, आ गए हम लोग, जल्दी बताओ फटाफट। और सभी प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से एक बार खूब जल्दी से सभी अपने प्यारे प्यारे दोस्तों और भाई बहनों को भी शेयर कर दो और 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 पढ़ाई लिखना करना शुरू करते हैं, ठीक है। चलो सो सबसे पहले बच्चों आपके मन में एक प्रश्न आ रहा होगा कि सर जगत मोनेरा के लक्षण क्या हैं, जगत मोनेरा के लक्षण क्या होते हैं। सो शुरू करेंगे सबसे पहले जगत मोनेरा क्या होता है। चलो सो बेटा सब लोग हेडिंग लगाओ फटाफट मेरे साथ साथ, जगत मोनेरा। तो मान लो अगर आपसे किसी ने पूछ लिया कि पहले क्वेश्चन आया कि जगत मोनेरा के कौन कौन से लक्षण होंगे, तो क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले लिखेंगे लक्षण। जगत मोनेरा के क्या पढ़ेंगे, लक्षण। कितने लोगों को याद है जगत मोनेरा के जो जीव होते हैं बेटा वो आपके प्रोकैरियोटिक होते हैं। जगत मोनेरा के जीव क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं। इनके जीव बेटा क्या होते हैं, एक कोशिकी होते हैं। जगत मोनेरा के जीव बेटा क्या होते हैं, एक कोशिकी होते हैं। जगत मोनेरा के जो जीव होंगे बेटा इनकी कोशिका भित्ति, जगत मोनेरा के जो जीव होंगे तो इनके जो ज्यादातर जीव होते हैं उनकी कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है बेटा, आप जल्दी बताओ फटाफट, पॉलीसैकेराइड और अमीनो एसिड से। सो इनकी कोशिका भित्ति बनी होती है पॉलीसैकेराइड और अमीनो एसिड से। आप सबको पता है बच्चों कि जो पॉली पॉलीसैकेराइड बच्चों पॉलीसैकेराइड क्या होता है, पॉलीसैकेराइड बेटा कार्बोहाइड्रेट होता है। क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। और बच्चों अमीनो एसिड क्या होता है, अमीनो एसिड प्यारे बच्चों ये मिलकर प्रोटीन बनाता है। तो इनकी कोशिका भित्ति बच्चों किसकी बनी होगी, ये बनी होगी पॉलीसैकेराइड और अमीनो एसिड की। सब लोगों को इतनी बात क्लियर हो गई। चलो अब बच्चों नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। जो आपके जगत मोनेरा के जीव होंगे बेटा इनमें आपको केंद्रक झिल्ली नहीं मिलती है। जगत मोनेरा के जो जीव होंगे उसमें केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती है। सब लोग मेरे साथ साथ लिखो, नहीं पाई जाती है। एक एक पॉइंट लिखना बेटा। पहले जगत मोनेरा के लक्षण लिखो और फिर जगत मोनेरा के बच्चों हम लोग वर्गीकरण को समझेंगे। सो पहले जगत मोनेरा के बच्चों सभी लोग जो है इसके लक्षणों को अच्छे से समझिएगा, ठीक है। ये आपके जगत मोनेरा के क्या हो जाएंगे बच्चों, लक्षण। चलो नेक्स्ट देखो, उसके बाद जगत मोनेरा में बेटा ये आपके इनमें जो पोषण का प्रकार होता है, जगत मोनेरा में पोषण का जो प्रकार होगा बेटा वो दो प्रकार से होगा, एक होगा स्वपोषी और एक होगा बेटा परपोषी। सो जगत मोनेरा में आपको क्या मिलेगा, इनमें जो पोषण होता है बेटा ये दो प्रकार से आपको मिलेगा। ये आपके स्वपोषी और परपोषी दोनों प्रकार के होते हैं। ये स्वपोषी भी होते हैं और बच्चों जल्दी से बोलो परपोषी भी होते हैं। ये स्वपोषी भी होते हैं बच्चों और साथ साथ परपोषी भी हो सकते हैं। तो इनमें या तो ये स्वपोषी होंगे या तो बेटा ये परपोषी होंगे। अब स्वपोषी में ये दो प्रकार के होंगे, या तो बच्चों ये प्रकाश संश्लेषी होंगे, या तो ये अपने भोजन बनाने के लिए ऊर्जा, या तो ये अपने लिए भोजन बनाने की ऊर्जा प्रकाश संश्लेषण से लेंगे, और या तो बच्चों ये अपने लिए भोजन बनाने की ऊर्जा रासायनिक पदार्थों से लेंगे। तो अगर ये बच्चों भोजन बनाने के लिए ऊर्जा प्रकाश संश्लेषण से लेते हैं तो इसे बोलेंगे प्रकाश संश्लेषी, और अगर ये भोजन बनाने के लिए ऊर्जा रासायनिक पदार्थों से लेंगे तो इसे बोलेंगे रसायन संश्लेषी। और बेटा ये परपोषी में दो प्रकार के होंगे, एक पढ़ेंगे परजीवी, एक पढ़ेंगे मृतोपजीवी। तो एक हो जाएगा परजीवी, नोट करो मृतोपजीवी, ठीक है। ये थोड़े से मैंने लक्षण बता दिए, ये बेटा थोड़े से लक्षण है। क्या बात है बेटा, क्या बात है। चलो कौन कौन लेट हो गया, कौन कौन लेट हो गया भाई, लेट ना हुआ करो। बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार रात को आठ बजे मेरी क्लास आती है, सब लोग बेटा एकदम अलार्म लगा लिया करो। नोटिफिकेशन नहीं आया, हाँ बेटा हो सकता है यूट्यूब की वजह से नोटिफिकेशन ना आता हो, बट कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आपको टाइम बेटा खुद ध्यान देना है कि हम लोग आते हैं सोमवार मंगलवार नहीं, कौन कौन सा दिन, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार रात को आठ बजे।
हाँ बेटा very very good very good good evening सब लोगों को गुड इवनिंग। चलो सब लोग पहले तो जगत मोनेरा का लक्षण की फोटो खींच लो और उसके बाद बच्चों अब इसे पढ़ते हैं डिटेल में। और बच्चों क्लास 11th वाले बच्चों के लिए, ठीक है, जो भी हमारे क्लास 11 के बच्चे हैं उनके लिए एक छोटा सा टारगेट आता है, क्या वो टारगेट आज पूरा होगा? क्लास 11 के क्यूट के बच्चों जल्दी बताओ, हमारे प्यारे प्यारे क्यूट से बच्चे 11th के, ठीक है, सब लोग बताओ क्या टारगेट पूरा होगा आज? और हमारे क्लास 11th के सभी बच्चे बताइए फटाफट, ठीक है। स्वामी हमारे क्लास 11 के सभी सुंदर बच्चे जल्दी से बताइए टारगेट पूरा हो जाएगा एकदम। चलो वेरी गुड, चलो क्या बात है, हाँ क्लियर लिख लिए सर आपके साथ, वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छे से। चलो नेक्स्ट पढ़ते हैं बेटा, नेक्स्ट इसके बाद अब बच्चों ये जो जगत मोनेरा होता है, जगत मोनेरा, जगत मोनेरा को बच्चों मैं आपको दो प्रभाग में बांटकर पढ़ाऊंगा। इसके बाद बच्चों जो हमारा जगत मोनेरा है बेटा, इसको मैं आपको दो प्रभागों में बांटकर पढ़ाऊंगा। जगत मोनेरा में पहले मैं आपको पढ़ाऊंगा आर्की बैक्टीरिया, और जगत मोनेरा में उसके बाद मैं पढ़ाऊंगा बेटा you bacteria. अब आपको लग क्या रहा होगा? आपको लग रहा होगा सर ये आर्की बैक्टीरिया क्या है और सर ये you bacteria क्या है। तो बच्चों आपको पता होगा धरती पर सबसे पहले जो मोनेरा के जीव आए थे, धरती पर मोनेरा के सबसे पहले बच्चों जो जीव आए थे उन्हें बोला जाता है आर्की बैक्टीरिया। और धरती पर आर्की बैक्टीरिया से ज्यादा विकसित जो जीव थे बेटा उसे बोला गया you bacteria. तो अगर क्वेश्चन आ गया कि इन दोनों में कौन पहले धरती पर आया था, सब लोग आंसर करो बेटा, सब लोग आंसर करो। आर्की बैक्टीरिया पहले आया था कि you bacteria पहले आया था? सब लोग रिप्लाई करो। आर्की बैक्टीरिया पहले आया था कि you bacteria पहले आया था? तो आंसर आएगा बेटा पहले आर्की बैक्टीरिया आया था, फिर आया था you bacteria बच्चों। दूसरा बेटा ज्यादा विकसित कौन होता है? आर्की बैक्टीरिया ज्यादा विकसित होगा कि you bacteria ज्यादा विकसित होगा? तो बेटा आर्की बैक्टीरिया कम विकसित होता है, you bacteria बेटा ज्यादा विकसित होता है। अरे मैं फोटो खींचने दे रहा हूं बेटा, फोटो खींचने दे रहा हूं, रुक जाओ, थोड़ा चिंता ना करा करो, फोटो खींचने का समय दूंगा, पहले पढ़ाई तो कर लो। चलो आप फोटो खींच लो, अब फोटो खींच लो। वेरी गुड श्वेता बेटा, श्वेता बेटा बहुत बढ़िया। हाँ आदित्य सिंह, आरडिया सागर, रणधीर, साहिल, ज्योति, ठीक है, बहुत अच्छे बेटा, सब लोग ने आंसर किया है। हाँ वेरी गुड बेटा, रूही बेटा, काजल, दीपक और और कौन बच्चा आंसर किया हुआ है? अच्छा बाकी लोग फोटो खींच रहे हैं तो फोटो खींच लो पहले, पहले सब लोग फोटो खींच लो जल्दी से। ये बेटा आपका जगत मोनेरा का वर्गीकरण है, ठीक है, काजल सिंह। ओके बेटा सुनो, हाँ आप सुनो बेटा, ये जो आपका आर्की बैक्टीरिया है बेटा, आर्की बैक्टीरिया में मैं आपको तीन भाग पढ़ाऊंगा बेटा। आर्की बैक्टीरिया में मैं आपको कितने पढ़ाने वाला हूं बेटा? तीन। बहुत खतरनाक खतरनाक चीज। कौन कौन? हेलोफिल्स, थर्मोएसिडोफिल्स और मिथेनोजेंस बेटा। आर्की बैक्टीरिया में मैं आपको तीन प्रकार के आर्की बैक्टीरिया पढ़ाऊंगा बेटा। कौन कौन से? हेलोफिल्स, दूसरा थर्मोएसिडोफिल्स और तीसरा बेटा मिथेनोजेंस। तो यहां पास मैं आपको तीन प्रकार पढ़ाने वाला हूं। और बेटा मैं आपको you bacteria में बच्चों, मैं आपको you bacteria में बच्चों क्या पढ़ाने वाला हूं? आपको वास्तविक या सत्य जीवाणु पढ़ाने वाला हूं। मैं आपको नीले हरा बेटा, आपने सुना होगा नीले हरे शैवाल, मैं आपको नीले हरे शैवाल पढ़ाने वाला हूं और मैं आपको माइकोप्लाज्मा पढ़ाने वाला हूं बेटा। तो मैं आपको you bacteria में प्यारे प्यारे बच्चों तीन चीज पढ़ाऊंगा। You bacteria में पहले पढ़ेंगे बेटा जीवाणु, सत्य जीवाणु पढ़ेंगे, फिर नीला हरा शैवाल पढ़ेंगे, या आप इसे नील हरित शैवाल बोल सकते हो, और फिर बेटा माइकोप्लाज्मा पढ़ेंगे। और इतना पढ़ने के बाद बेटा जगत मोनेरा को हम लोग टाटा बाय बाय कर देंगे। क्या बात है। चलो सबको क्लियर हुआ? सो सब लोगों ने इसकी फोटो खींच ली, जल्दी से मुझे बताइए फटाफट, सब लोगों ने जगत मोनेरा की फोटो खींच ली? तो शुरुआत करें, शुरुआत करें बेटा आर्की बैक्टीरिया से। सब लोग रेडी हो? बोलो फटाफट शुरुआत की जाए ना भाई, आर्की बैक्टीरिया से शुरुआत की जाए ना, आर्की बैक्टीरिया से शुरुआत की जाए। चलो सब लोग रेडी हो आर्की बैक्टीरिया पढ़ने के लिए? चलो मुझे जल्दी से बताओ। यस सर रेडी हैं। हाँ चलो वेरी गुड। सो सबसे पहले प्यारे बच्चों आर्की बैक्टीरिया अगर आपके पेपर में कभी आ गया कि आर्की बैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया क्या है, तो कैसे बताओगे, कैसे बताओगे बेटा आर्की बैक्टीरिया? सब लोग मुझे बताओ। अगर मान लो आर्की बैक्टीरिया अगर पेपर में आ गया तो कैसे समझाओगे? सब लोग बताओ मुझे, सब लोग बताओ भाई, आर्की बैक्टीरिया अगर आ गया तो कैसे इसे समझाने वाले हो तुम लोग? हाँ भाई एक बार जल्दी से बता डालू।
हम्म, क्या बात है, वेरी वेरी गुड। हाँ, सबसे पहले बेटा जो आर्की बैक्टीरिया है, थोड़ा ध्यान सुनना, ये जो आर्की बैक्टीरिया है बच्चों, सबसे पहले हमारा ये जो आर्की बैक्टीरिया है, ध्यान सुनना, ये आपके, इनको हम कह सकते हैं ये ऐसी जगह पर बेटा पाए जाते हैं, मतलब जहां पास बहुत कठिन वातावरण बेटा ये पाए जाते हैं, ठीक है। ये आपका आ, देखा रूही कह रही सर बहुत प्यारा होता है। अरे भाई चलो थोड़ा सा साइंटिफिक भाषा में बताओ। सबसे पहले तो बच्चों जो आर्की बैक्टीरिया होंगे ये बहुत कठिन वातावरण, कठिन परिस्थितियों में भी पाए जाते हैं। ऐसी परिस्थितियां बेटा जहां पास अन्य जीव ना पाया जाए वहां आर्की बैक्टीरिया पाए जाते हैं, तो ये कठिन परिस्थितियों में भी पाए जाते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात, ये कठिन परिस्थितियों में भी बेटा क्या होते हैं, पाए जाते हैं। सो पहला लक्षण नोट करो कि सबसे पहले बेटा ये आपका क्या होगा, कठिन परिस्थितियों में भी पाए जाएंगे, ठीक है। हुआ बेटा, सबने नोट किया? चलो दूसरे नंबर पर बेटा इसको हम सबसे आद्य प्रकार का जीव बोलते हैं, सबसे आद्य प्रकार। अगर माना जाए बेटा धरती पर, अगर ऐसा कहा जाता है धरती पर बच्चों सबसे पहले, धरती पर सबसे पहले बेटा कौन सा जीव आया था, आर्की बैक्टीरिया। सो सबसे आद्य, आद्य मतलब प्रिमिटिव, पुराना, सबसे पुराने जीवों में बेटा कौन है आपका, आर्की बैक्टीरिया। तो ये आपका सबसे आद्य आपका जीव है, ठीक है। सबसे पुराना बेटा ये आपका जीव में आता है, तो ये सबसे आद्य जीव में आएगा। क्या बात है, सब लोग मुझे बताओ इतनी बातें क्लियर है? क्या बात है। और इसे सबसे पहले बेटा किसने देखा था, किसी को पता है इसको सबसे पहले किसने देखा था? सो इसे सबसे पहले देखा था, इसे सबसे पहले देखा था बेटा कार्ल वूज ने। इसे सबसे पहले बेटा किसने देखा था? कार्ल वूज ने। तो इसे सबसे पहले देखा था, नोट कर लेना बेटा। आर्की बैक्टीरिया को सबसे पहले किसने देखा था बेटा? कार्ल वूज ने, ठीक है। कार्ल वूज ने बेटा इसे सबसे पहले देखा था 1900 और हाँ वेरी गुड वेरी गुड, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बेटा ये, ये आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा, इस वजह से इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। 1900, ठीक है, क्या बात है। इसे सबसे पहले किसने देखा था? ओ सॉरी, इसको आप 70 ए जीरो कहां से आ गए तुम बीच में, चलो इसको फटाफट नोट करो पहले। सब मुझे बताओ क्या इतनी बातें नोट हो गई? आर्की बैक्टीरिया के कुछ पॉइंट नोट हुए हैं सभी प्यारे प्यारे बच्चे बताइए।
आ वेरी गुड, कार्ल वूस। अरे कार्ल वूज है, हाँ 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 हाँ, अरे इसको ये ये यहां पर जीरो नहीं, इसको सात करो, सात सतहत्तर। ये सन 1977 की बात है, सन 1977 की बातें हैं, ठीक है, जब कार्ल वूज ने प्यारे बच्चों आपका आर्की बैक्टीरिया को देखा था, ठीक है। सो आर्की बैक्टीरिया के बेटा ये कुछ लक्षण हो गए। ये आर्की बैक्टीरिया के बारे में आपको इतनी चीजें आनी चाहिए। अब बच्चे बोल रहे होंगे सर, सर कार्ल वूज ने आर्की बैक्टीरिया को सबसे पहले देखा, लेकिन सर अब हमें आर्की बैक्टीरिया के प्रकार पढ़ने हैं। तो बेटा आर्की बैक्टीरिया के तीन प्रकार हैं बेटा। आर्की बैक्टीरिया के प्यारे बच्चों कितने प्रकार होते हैं? तीन। पहले क्या पढ़ोगे? हेलोफिल्स। पहले क्या पढ़ोगे? हेलोफिल्स प्यारे बच्चों। दूसरे नंबर पर क्या पढ़ोगे? थर्मोएसिडोफिल्स। दूसरे नंबर पर क्या पढ़ोगे? थर्मोएसिडोफिल्स। और तीसरे नंबर पर मैं क्या पढ़ाऊंगा बच्चों? मिथेनोजेन। क्या पढ़ाऊंगा? मिथेनोजेन। तो चलो अब शुरू करते हैं आर्की बैक्टीरिया का सबसे पहला प्रकार। तो पहले समझ लेना फिर लिखना, पहले समझा करो। सुनो प्यारे बच्चों, आर्की बैक्टीरिया का सबसे पहला प्रकार होता है हेलोफिल्स। हेलोफिल्स का मतलब बेटा ऐसे आपके क्या, ऐसे आर्की बैक्टीरिया के जीव जो बेटा कहां पाए जाते हैं? जहां पास लवण वगैरह पाया जाए। सो जहां पास लवण की मात्रा ज्यादा होती है। सो आर्की बैक्टीरिया आपको कहां मिलेंगे बेटा? जहां पास लवण की मात्रा ज्यादा होगी। तो ये बैक्टीरिया मतलब आप इसे बैक्टीरिया कह सकते हो, आर्की बैक्टीरिया मतलब एक तरह से सबसे पुराने जो है आ, जीवों में आते हैं। तो ये जो आप जीव जीवाणु की जगह जीव जरूर लिखो, ये जीव बेटा आप इसे जीव लिखना खासकर। ये जीव ऐसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहां पास बच्चों लवण की मात्रा क्या होगी? ज्यादा। सो लवण की मात्रा ज्यादा होगी बेटा, लवण, लवण मतलब सॉल्ट, लवण का मतलब बेटा सॉल्ट। सो जहां पास सॉल्ट की मात्रा ज्यादा होगी ये आपके जीव बेटा वहां पाए जाते हैं जहां पास लवण मतलब सॉल्ट की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, और इसीलिए बेटा इनका नाम क्या पड़ गया है? हेलोफिल्स। क्या नाम पड़ गया बेटा?
हेलोफिल्स बेटा, क्या बात है बेटा, वेरी गुड। और बच्चों ये जो आपके हेलोफिल्स होते हैं, ये हेलोफिल्स बेटा आपके अविकल्पी अनाक्सी प्रकार के होते हैं। अब आप बोलोगे सर अविकल्पी अनाक्सी प्रकार का मतलब, बेटा ये केवल बिना ऑक्सीजन के जीवित रह सकते हैं। ये जो आपके हेलोफिल्स होते हैं बेटा, ये केवल बिना ऑक्सीजन, मतलब ऐसी जगह पाए जाएंगे, ये ऐसी जगह पाए जाएंगे बेटा जहां पास ऑक्सीजन नहीं पाई जाती है। तो इसलिए बेटा आप इसे जरूर नोट कर लेना। और बेटा जो जीव अविकल्पी, अविकल्पी अनाक्सी होते हैं, मतलब वो आपका सदैव बेटा ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जीवित रहते हैं। हाँ वेरी गुड बेटा, सब लोग बताओ, सबने बेटा स्क्रीनशॉट लिया, सब प्यारे बच्चों ने इसकी फोटो खींची, जल्दी से बताओ फटाफट। और बेटा इनमें एक बैगनी रंग का वर्णक होता है जिसका नाम होता है बैक्टीरियोरोडोप्सिन। इसमें एक बैगनी रंग का वर्णक होगा जिसका नाम होगा बैक्टीरियोरोडोप्सिन, और इसी की वजह से बेटा, इसी की वजह से ये अपना भोजन बना पाते हैं। हाँ वेरी गुड बेटा, इसी की वजह से ये अपना क्या बना पाते हैं, भोजन। किसकी वजह से? बैक्टीरियोरोडोप्सिन। जैसे आपने पेड़ पौधों में सुना है, पेड़ पौधे क्लोरोफिल पाया जाता है, पेड़ पौधों में बेटा क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल। उसी तरह ये जो आपका आर्की बैक्टीरिया है इसमें आपको बैक्टीरियोरोडोप्सिन मिलेगा। ये जो आपका आर्की बैक्टीरिया का प्रकार है हेलोफिल्स, इसमें बैक्टीरियोरोडोप्सिन मिलेगा। हाँ बेटा ये वहां पाए जाएंगे जहां पास ऑक्सीजन नहीं होता है, ठीक है, मतलब ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जीवित रहते हैं। क्लियर? चलो फोटो खींच लो, अच्छा फोटो खींच लो भैया, फोटो खींच ले। हेलोफिल समाप्त हो गवा। प्यारे प्यारे बच्चवा, प्यारे प्यारे क्यूट से बच्चों, हेलोफिल समाप्त। अब आते हैं आगे, आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो सभी हमारे प्यारे प्यारे इंटेलिजेंट बच्चों, सुंदर बच्चों, अब आते हैं नेक्स्ट नंबर पर। हाँ मैं काजल सिंह समझ नहीं पाया डबल बार का क्या मतलब है। पांच बार खींच डाली मीरा बेटा, पांच बार खींच डाली। <laughs> क्या बात है। रोजाना बेटा नहीं, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार को, ठीक है। आ वेरी गुड। चलो अब आते हैं थर्मो एसिडोफिल्स बेटा, थर्मो एसिडोफिल्स क्या होता है बेटा? इनमें उच्च ताप तथा उच्च अम्लीयता को सहने की क्षमता पाई जाती है। सबसे पहले जो थर्मो एसिडोफिल्स होंगे बेटा, ये जहां पास बहुत ज्यादा अम्लीयता हो या बहुत ज्यादा तापमान पाया जाए बेटा, वहां आपको थर्मो एसिडोफिल्स मिलेंगे। थर्मो एसिडोफिल्स बेटा आपको थर्मो एसिडोफिल्स जो होगा बच्चों, हाँ थर्मो एसिडोफिल्स जो होगा, जहां पास बहुत ज्यादा तापमान होगा, बहुत ज्यादा अम्लीयता होगी बेटा, वहां पास आपको थर्मो एसिडोफिल्स मिलेंगे। बेटा ये गर्म, जो गरम गरम है, गरम गरम सल्फर युक्त, तो बेटा ये गर्म सल्फर युक्त जो है जगहों पर पाए जाते हैं। मतलब जहां पास सल्फ्यूरिक अम्ल वगैरह पाया जाए बेटा, सल्फ्यूरिक अम्ल वगैरह पाया जाए और वहां का टेम्परेचर लगभग 80 डिग्री भी हो, तो सोचो 80 डिग्री तापमान है और सल्फ्यूरिक अम्ल है, उसके अंदर भी बेटा ये जीव मतलब ये आपका आर्की बैक्टीरिया पाया जाता है। अच्छा अच्छा ओके बेटा, बहुत बढ़िया बेटा। हाँ बेटा रिंकल, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलो तो थर्मो एसिडोफिल सबको क्लियर हो गया। थर्मो एसिडोफिल बेटा उच्च ताप और साथ साथ उच्च अम्लीयता वाली जगहों पर पाए जाते हैं। इसके अलावा बेटा ये गरम गरम सल्फ्यूरिक एसिड मतलब 80 डिग्री तापमान पर भी बेटा ये आपके पाए जाते हैं, ठीक है। 80 डिग्री तापमान पर भी सोचो ये आपके पाए जाते हैं। कितने खतरनाक बैक्टीरिया बेटा। ये आक्सी प्रकार के आपके हैं। आक्सी प्रकार का मतलब समझते हो, ये ऑक्सीजन के उपस्थिति में जीवित रहते हैं। ये बेटा आपके जो जीवाणु हैं, मतलब जीवाणु क्या आद्य जीव कह सकते हो, ये जो आपके आद्य जीव होंगे, आर्की बैक्टीरिया होंगे बेटा, ये आपके आक्सी प्रकार के होंगे। आक्सी प्रकार का मतलब ये आपका ऑक्सीजन के उपस्थिति में जीवित रहते हैं। अब आपको मैं एक चीज बताना चाहूंगा, ये लिखा हुआ है ग्राम निगेटिव, ग्राम निगेटिव जीवाणु। तो अभी मैं आपको एक बहुत खतरनाक चीज पढ़ाऊंगा आने वाले अभी ये टॉपिक में, ग्राम पॉजिटिव जीवाणु और ग्राम निगेटिव जीवाणु। बेटा नीट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव। हो सकता है आपने इसे एनसीईआरटी में ना देखा हो, लेकिन बेटा ये नीट के एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो मैं आपको ग्राम पॉजिटिव क्या होते हैं ये पूरा सिखाऊंगा, ग्राम निगेटिव क्या है ये भी मैं आपको सिखाऊंगा, और कैसे कैसे बेटा एक साइंटिस्ट थे हैंस क्रिश्चियन ग्राम, उन्होंने ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव की खोज की, ये सब मैं आपको पढ़ाने वाला हूं बेटा। चलो क्लियर हो गया। अब बेटा इसके बाद थर्मोप्लाज्मा, बेटा थर्मोप्लाज्मा और थर्मोप्रोटियस, ये बेटा थर्मो एसिडोफिल के उदाहरण हैं। थर्मोप्लाज्मा और बच्चों थर्मोप्रोटियस आपका किसका उदाहरण है बेटा? थर्मो एसिडोफिल्स का। सो थर्मो एसिडोफिल्स का पहले उदाहरण बेटा नोट कर लो।
हाँ उदाहरण बेटा नोट कर लो, वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया बेटा, जल्दी से बेटा उदाहरण नोट कर लो जल्दी से। और क्लास 11 के क्यूट से बच्चों के लिए एक छोटा सा टारगेट लेकर आया हूं, क्या वो टारगेट आज पूरा होगा? सभी जल्दी से बताया करो बेटा। हाँ काजल सिंह, कोई दिक्कत नहीं बेटा, काजल सिंह बेटा कुछ सिलेबस, मतलब जो सिलेबस है बायो का सिलेबस, ठीक है, सो बायो के सिलेबस में मैं भी पढ़ाऊंगा और मैम भी पढ़ाएंगी, ठीक है। सो यूट्यूब पर मैं भी चैप्टर पढ़ाऊंगा और मैम मिलकर, ठीक है, दोनों लोग मिलकर बेटा सिलेबस कंप्लीट कराएंगे एकदम, ठीक है। सो मैं भी पढ़ाऊंगा आपको जो चैप्टर्स हैं मेरे हिस्से में यूट्यूब पर, उसको मैं पढ़ाऊंगा और कुछ चैप्टर आपको मैम भी पढ़ाएंगे। क्लियर? हाँ भाई, हाँ भैया, लाइक की थोड़ा बारिश और की जाए। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। अब बच्चों थर्मो एसिडोफिल्स के बाद अब हम आते हैं इसके बाद अगले नंबर पर मिथेनोजेंस पर। सो अब हम आते हैं बेटा मिथेनोजेंस। हाँ भैया, ओके ओके ओके, चलो वेरी गुड, बहुत अच्छे ना। चलो नेक्स्ट नंबर आओ बेटा मिथेनोजेन। मिथेनोजेन क्या होते हैं? मिथेनोजेन प्यारे बच्चों ये आपके दलदल, आपके गांव में दलदल होगा, आपके गांव में बच्चों बोलो दलदल है तो बच्चों दलदल वाले स्थान में कौन सा बैक्टीरिया पाया जाएगा? मिथेनोजेन। क्या बात है बेटा, कौन पढ़ाएगा? अरे कौन बताओ दलदल में? हाँ भैया जल्दी से बताओ मुझे फटाफट, दलदल बताओ, दलदल है गांव में तो दलदल वाले स्थानों में कौन सा बैक्टीरिया पाया जाता है बेटा? मिथेनोजेन। सो आप देखते होंगे पिक्चरों में तो देखा है कि दलदल में जाने पर इंसान डूबने लगता है और डूबते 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 और डूबते डूबते डूब जाता है। तो बच्चों ये जो आपका दलदल वाला स्थान है, ठीक है, सो जल्द दलदल वाले स्थान होते हैं, वहां बच्चों आपके क्या मिलेंगे? वहां मिलेंगे आपको मिथेनोजेंस। क्या भाई वीडियो थोड़ा रुक गई है क्या ये बीच में? ओह ओ, ये थोड़ा सा टेक्निकल, चलो ठीक है, सही हो गया। हाँ भाई, सो दलदल वाले स्थानों पर बच्चों आपको क्या मिलेंगे? मिथेनोजेंस, ठीक है। चलो कोई नहीं है, थोड़ा सा बोर्ड भैया गुस्सा हो जाते हैं कभी कभी, कहते हैं सर आप सबका नाम लेते हो मेरा नाम नहीं लेते हो, क्यों नहीं लेते हो मेरा नाम? सो बोर्ड भैया हमारे कभी कभी गुस्सा आ जाते हैं इसी बात को लेकर, कहते हैं सर सबका नाम आप लेते हो मेरा नाम नहीं लेते हो। सो ये हमारे हैं हमारे कोचिंग के सबसे एकदम पावरफुल इंसान यही है, क्योंकि हम लोग इन्हीं की वजह से आज हैं। सो ये हमारे पावरफुल बोर्ड भैया, इनका नाम क्या है? बोर्ड भैया। ओ भैया, चलो सो बोर्ड भैया ऑन हो जाओ और टॉपिक पर आ जाओ जल्दी से, क्योंकि बोर्ड भैया जल्दी से आ जाया करो। चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ भैया बोर्ड जी की जय हो। हाँ भाई बोर्ड जी की जय हो, बिल्कुल जय हो भैया, क्या बात है बेटा, वेरी वेरी गुड। चलो सो बोर्ड भैया ऑन हो गए, चलो बोर्ड भैया ऑन हो गए। अब बच्चों मिथेनोजेंस में मैं क्या बता रहा था, अरे भैया मिथेनोजेंस जो होंगे ये सबसे पहले तो दलदल वाले स्थानों में होते हैं। अब आप पूछोगे दलदल कहाँ होता है, ठीक है, देखा आप लोगों ने, देखो बोर्ड जी महान हो बोल दिया, देखो बोर्ड ऑन हो गया। सो बेटा ये जो आपका मिथेनोजेंस होते हैं ये बेटा दलदल वाले स्थानों पर पाए जाएंगे। और इसके अलावा बच्चों ये आपका, आप जानते हो जुगाली करने वाले जंतु, जुगाली करने वाले जंतु जानते हो? कितने लोग जानते हो बोलो बेटा, कितने लोग जुगाली करने वाले जंतु जानते हैं? बेटा जो मुंह चलाते रहते हैं, गाय भैंस, गाय भैंस देखे हो, गाय भैंस ऐसे मुंह चलाता रहता है, तो बेटा गाय भैंस की आंतों में, गाय भैंस की आंतों में बेटा ये जीवा मतलब ये आपके आर्की बैक्टीरिया पाए जाएंगे। जुगाली करने वाले बेटा, जुगाली मतलब जो मुंह चलाते रहते हैं जंतु, कुछ जंतुओं को आप देखे होंगे लगातार मुंह चलाते रहते हैं, खाइए कम मुंह ज्यादा चलाएंगे। तो जो मुंह चलाने वाले बेटा जीव हैं, आपके जंतु हैं, वो कहलाते हैं रूमिनेंट जानवर, जैसे गाय भैंस वगैरह। तो गाय भैंस की बेटा आंतों में क्या पाया जाता है? मिथेनोजेन। और जब गाय भैंस गोबर देती है, जब गाय भैंस गोबर देती है तो बेटा इससे क्या बनता है? Methane gas. तो गाय भैंस के गोबर देने पर जो मीथेन गैस बनती है गोबर से, आप लोगों के बेटा गांव में, मेरे गांव वगैरह में क्या होता है, जो गोबर वगैरह होता है उससे मीथेन गैस बनती है। तो बेटा ये मीथेन गैस बनाता कौन है? मिथेनोजन बेटा। और ये आपका नीट का क्वेश्चन आ चुका है बेटा, कौन बनाता है? मिथेनोजन। क्वेश्चन आ चुका है नीट में कि गाय भैंस मतलब रूमिनेंट जानवरों की आंतों में कौन सा बेटा आपका आर्की बैक्टीरिया पाया जाता है। तो क्या बताओगे बेटा?
क्या बताओगे सब लोग बताओ। ललित माला तुम पे एक एक मैसेज को पचास बार कर दो, यहीं पास पचास बार पूरा मैसेज लिखते रहो लिखते रहो लिखते रहो, और एक आंसर को दस बार लिख रहा है लगातार, एक ही आंसर को कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट। अरे भाई एक आंसर भेज दिए, देख लिया गया बेटा, क्या बात है। चलो वेरी गुड, लगातार एक ही मैसेज ना किया करो, नहीं तो फिर कहोगे सर ब्लॉक कर दिए हमको। हाँ तो भैया एक मैसेज को एक बार आंसर अगर कोई आप दे रहे हो आंसर कोई प्रश्न का, तो एक बार दे दो, देख लिया जाएगा। बार बार आंसर करते रहते हो फिर ब्लॉक हो जाओगे, फिर कहोगे अरे सर, फिर दोबारा मैं अनब्लॉक भी नहीं करता। चलो सो मिथेनोजेन बेटा क्या होते हैं? सबसे पहले तो ये दलदल वाले स्थानों पर होंगे, गाय भैंस की आंतों में पाए जाएंगे। और ये बेटा कौन सी गैस आपका बनाते हैं जल्दी से बताओ? मीथेन गैस। हाँ बेटा ये नीट में पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा ये आपका। और ये भी बेटा आप याद कर लो, ये अनाक्सी होते हैं। अनाक्सी का मतलब ये बेटा ऑक्सीजन जहां नहीं होगा वहां पाए जाएंगे, ठीक है। ये जो आपका बेटा मिथेनोजेन होते हैं ये वहां पाए जाते हैं जहां ऑक्सीजन नहीं पाया जाता, तो इसीलिए इनको क्या बोलते हैं? अविकल्पी अनाक्सी। और अभी मैं आपको बेटा अविकल्पी अनाक्सी को बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा। अभी जब मैं आपको पढ़ाऊंगा जीवाणुओं में श्वसन, तो मैं वहां पास आपको अविकल्पी अनाक्सी बहुत विस्तृत रूप में पढ़ाऊंगा, ठीक है। सुनो अब बेटा मिथेनोजेन का उदाहरण क्या हो जाएगा? मिथेनोकोकस और मिथेनोबैक्टीरियम। बेटा मिथेनोजेन मीथेन को मीथेन को उत्पन्न करने वाले जीवाणुओं का नाम बताओ, मीथेन गैस बनाने वाले जीवाणुओं का नाम बताओ। मिथेनोकोकस, मिथेनोबैक्टीरियम। क्या बात है, सब लोगों को समझ में आ गया है? जल्दी से मुझे बताओ। और बच्चों आर्की बैक्टीरिया को, नीट का क्वेश्चन है बेटा, आर्की बैक्टीरिया को जीवित जीवाश्म भी कहा जाता है क्योंकि ये जीवन के प्रारंभिक रूप को प्रदर्शित करते हैं। तो जीवन सबसे पहले किसमें प्रारंभ हुआ बेटा? ऐसा माना जाता है बेटा, ठीक है, ऐसा माना जाता है कि जो जीवन प्रारंभ हुआ है वो सबसे पहले आर्की बैक्टीरिया में आया हुआ है, और इसीलिए आर्की बैक्टीरिया को बेटा हम लोग जीवित जीवाश्म कहते हैं। क्या बोलते हैं? जीवित जीवाश्म, मतलब लिविंग फॉसिल। क्लियर हुआ? नीट का ये क्वेश्चन बन सकता है। सो सब लोगों ने फोटो खींचा भैया, फोटो खींचा, बोलो बोलो प्यारे प्यारे बच्चों।
सब लोगों ने फोटो खींच लिया मिथेनोजेंस की, और यहां से आर्की बैक्टीरिया बच्चों, आर्की बैक्टीरिया हो गया tata bye bye. Archaebacteria क्या हो गया? Tata bye bye. Archaebacteria खत्म। और अब आ जाओ आर्की बैक्टीरिया खत्म, और अब बताओ हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। सो आर्की बैक्टीरिया के बाद बताओ बेटा मोनेरा जगत के वर्गीकरण में अब हम क्या पढ़ेंगे? कौन बताएगा सबसे पहले? कौन बताएगा सबसे पहले? बताओ मुझे फटाफट, बताओ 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 बताओ। आर्की बैक्टीरिया के बाद अब मैं क्या पढ़ाने वाला हूं? बीपीएल होगा बेटा, बायो प्रीमियर लीग चैप्टर खत्म होने के बाद हुआ करेंगे अभी। क्या बात है, बच्चे कह रहे हैं सर आर्की बैक्टीरिया के बाद अब हम लोग पढ़ेंगे you bacteria. देखा देखा, सब बच्चे कितने समझदार हो गए हैं और बच्चे कह रहे हैं सर अब आर्की बैक्टीरिया के बाद पढ़ेंगे you bacteria. क्या बात है, सबको क्लियर हो गया। चलो आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट नंबर पर आएंगे। और अब मैं आपको सबसे पहले you bacteria बेटा, तो सभी लोग मुझे बताओ you bacteria में मैं आपको सबसे पहले क्या पढ़ाने वाला हूं। सबसे पहले मैं you bacteria में क्या पढ़ाऊंगा बेटा? सत्य जीवाणु। तो you bacteria में मैं सबसे पहले आपको पढ़ाऊंगा सत्य जीवाणुओं के बारे में, फिर मैं आपको पढ़ाऊंगा नीले हरे शैवालों के बारे में, और फिर मैं आपको पढ़ाऊंगा बच्चों माइकोप्लाज्मा के बारे में। तो कितनी चीजें पढ़ाऊंगा नोट करके बोलो, जल्दी से लिख के बताओ मुझे मैं कौन कौन सी चीज आपको पढ़ाने वाला हूं बेटा you bacteria में, लिख के बताओ मुझे। सबसे पहले पढ़ेंगे सत्य जीवाणु, फिर पढ़ेंगे बेटा नीले हरे शैवाल, और फिर पढ़ेंगे प्यारे बच्चों क्या, जल्दी से बताओ माइकोप्लाज्मा। तीन चीज पढ़ेंगे बेटा, तीन चीज। क्या बात है, शुरू करें चलो। सो सबसे पहले मैं आपको जीवाणुओं के बारे में पढ़ाता हूं। सबसे पहले शुरुआत करता हूं जीवाणुओं के बारे में। सो जीवाणु जिसे आप इंग्लिश भाषा में बोलते हो बैक्टीरिया। बैक्टीरिया बेटा क्या होता है? ये आपका सूक्ष्म जीव होता है। बैक्टीरिया प्यारे बच्चों क्या होता है? सूक्ष्म जीव। हम बैक्टीरिया को केवल बेटा सूक्ष्मदर्शी से देख सकते हैं। बैक्टीरिया का बेटा अगर आप बैक्टीरिया का अध्ययन करना चाहते हो, आप जीवाणुओं का अध्ययन करना चाहते हो, तो जीवाणुओं के अध्ययन को बेटा हम क्या बोलते हैं? जीवाणु विज्ञान। जीवाणुओं के अध्ययन को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं? जीवाणु विज्ञान प्यारे बच्चों। और जीवाणु विज्ञान को हम इंग्लिश भाषा में बोलते हैं बैक्टीरियोलॉजी। जीवाणु विज्ञान को प्यारे बच्चों इंग्लिश भाषा में हम क्या बोलते हैं? बैक्टीरियोलॉजी। तो जल्दी से मुझे बताओ सब लोग फटाफट, जीवाणुओं के अध्ययन को क्या बोलेंगे? सब लोग टाइप करके बता डालो, सब लोग इसी बात पर टाइप करके बता डालो, जीवाणुओं के अध्ययन को क्या बोलेंगे। आप लोग जल्दी से बता डालो। देखो कौन बताता है सबसे पहले। श्वेता चौहान नंबर फर्स्ट, श्वेता चौहान का आंसर सबसे पहले आ गया। जीवाणु विज्ञान बोलेंगे, मतलब बैक्टीरियोलॉजी बोलेंगे। ओहो वेरी गुड बेटा श्वेता, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया बेटा। पीयूष चौरसिया, बहुत सही बेटा पीयूष चौरसिया, वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छा आंसर आया है। और बताओ, और बताओ, और बताओ फटाफट जल्दी से। मीरा सिंह, अब्दुल दरोगा जी, मोहम्मद सलीम और बिलाल अब्बासी अब्बासी, आदित्य सिंह, क्या बात है बेटा। मीरा, काजल, ज्योति, अंशिमा, शाहिद, ललित बेटा, ओम चतुर्वेदी, क्या बात है बेटा। आरडीएक्स सागर, रणधीर, अमन कुमार, काजल पांडे, अंजय मौर्य, क्या बात है। सुनीता शर्मा, लक्ष्मण कुमार, रंजन कुमार, अरे बाप रे बाप कितने लोगों ने भेज दिया। चलो भाई बहुत बहुत धन्यवाद, सब लोगों का आंसर सही है। वेरी गुड बेटा, कुमारी संगम, वेरी गुड, सबका आंसर सही है। सुनो आगे सुनो अब बेटा, अब मैं आपको जीवाणुओं के पहले कुछ लक्षण पढ़ाऊंगा, जीवाणुओं के मैं आपको कुछ लक्षण पढ़ाता हूं, सुनो। सो बेटा जो जीवाणु होते हैं, सुनो मेरे बच्चों, जो जीवाणु होंगे, ठीक है। सो पहले मैं आपको जीवाणुओं के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा कि जीवाणुओं की खोज वगैरह किसने की थी। सो सबसे पहले मैं अब आपको जीवाणु विज्ञान से संबंधित कुछ बेटा मैं आपको घटनाएं बताने जा रहा हूं। बेटा जीवाणुओं की खोज सर्वप्रथम किसने की थी, किसी को पता है? जीवाणुओं की खोज बेटा किसने की थी? तो इनकी खोज बेटा एक वैज्ञानिक थे, इनका नाम था बच्चों एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक। जीवाणुओं की खोज बेटा किसने की थी? जीवाणुओं की खोज की थी बेटा एक साइंटिस्ट थे, इनका नाम था एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक। बेटा ये कौन से देश के आपके निवासी थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है बेटा। ये आपके हॉलैंड के देश के थे। कहां के थे बेटा? हॉलैंड के देश के थे। और इन्होंने बेटा जीवाणुओं को खोजा था 1676 में। सो 1676 में इन्होंने क्या किया, इन्होंने पानी को, पानी लिया, लार को, लार अपने मुंह से जो लार निकलती है उसको भी देखा, और अपने दांतों का जो मैल था, इन्होंने तीन चीज बेटा लिया। पहले तो पानी को अपने सूक्ष्मदर्शी से देखा, इन्होंने बेटा अपना सूक्ष्मदर्शी बनाया था। आप समझ रहे हो, जब हमारे पूर्वज भी नहीं पैदा हुए थे तब एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने अपना सूक्ष्मदर्शी बना डाला 1676 में। भाई सोचो, अपने सूक्ष्मदर्शी से इन्होंने पानी को देखा, लार को देखा और अपने दांतों के मैल को देखा, तो इनको छोटे छोटे सूक्ष्म जीव दिखाई दिए। इनको बेटा क्या दिखाई दिए? छोटे छोटे सूक्ष्म जीव। और इन्होंने उस सूक्ष्म जीव को क्या बोल दिया? एनिमेलक्यूल्स। इन्होंने बेटा उस सूक्ष्म जीव को क्या बोल दिया? एनिमेलक्यूल्स। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, जीवाणुओं की खोज किसने की थी? एंटोनी वान लीवेनहॉक। लेकिन इन्होंने जीवाणुओं को क्या नाम दिया था? इन्होंने जीवाणुओं को बोला था एनिमेलक्यूल्स। इन्होंने जीवाणुओं के लिए एक प्यारा सा, प्यारा सा, बहुत प्यारा सा क्यूट सा नाम दिया, बहुत क्यूट सा नाम दिया इन्होंने। क्या नाम दिया? एनिमेलक्यूल्स। सो इन्होंने देखो कितना अच्छा नाम दिया हुआ, कितने लोगों को ये नाम अच्छा लगा, कितने लोगों को ये नाम अच्छा लगा? देखो कितना प्यारा नाम है, एनिमेलक्यूल्स, ठीक है। सो आप अपने दोस्तों का नाम रख सकते हो एनिमेलक्यूल्स, ठीक है। सो इन्होंने बोला एनिमेलक्यूल्स, लेकिन बेटा, लेकिन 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 एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था ईरेनबर्ग। क्या नाम था बेटा? ईरेनबर्ग। बेटा ईरेनबर्ग ने जीवाणु नाम दिया है। ये जो जीवाणु नाम बेटा है, ये जीवाणु नाम किसने दिया है बेटा? एहरेनबर्ग ने। So very very important point है, जीवाणु नाम किसने दिया बेटा? सो जीवाणु नाम दिया है एहरेनबर्ग। कौन सा बर्ग? एहरेनबर्ग। तो एहरेनबर्ग ने बेटा जीवाणु नाम दिया है। सो पहले इतनी चीजें नोट करते चलना बेटा। जीवाणु विज्ञान के फादर कौन है? फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी, जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है? जीवाणु विज्ञान के जनक है एंटोनी वॉन लीवेनहॉक। जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। तो ये सभी चीजें बच्चों ने फोटो खींच ली। ये सभी चीजें अगर बच्चों ने फोटो खींच ली तो मुझे बताइए, अगर खींच लिया तो बताइए हाँ या ना। हाँ हाँ बताओ बच्चों, फोटो खींच लिया, सबने फोटो खींच लिया, क्या बात है, वेरी गुड। सो बच्चों जीवाणु नाम किसने दिया था? एहरेनबर्ग ने बेटा। अब सुनो, अब जो जीवाणु था, ठीक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सूक्ष्म जैविकी का पिता किसे कहते हैं? एक नीट का क्वेश्चन बनता है, सूक्ष्म जैविकी का पिता। सूक्ष्म जैविकी, सूक्ष्म जैविकी का मतलब समझते हो? माइक्रोबायोलॉजी। अगर आप बच्चों, अगर आप सूक्ष्म जीवों का अध्ययन करोगे, अगर आप प्यारे बच्चों सूक्ष्म जीवों का अध्ययन करोगे तो इसे बोलते हैं बेटा सूक्ष्म जैविकी या माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी के बेटा जनक कौन है? लुइस पास्चर। क्या बात है बेटा, आए? हाँ भाई, तो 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 सोलह सौ छिहत्तर ही तो है। हाँ चलो सब लोग बताओ, बताओ बताओ फटाफट बताओ बेटा, जल्दी बताओ, सूक्ष्म जैविकी का जनक किसे बोलेंगे? लुइस पास्चर को। सूक्ष्म जैविकी का पिता, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी के पिता कौन है बेटा? Louis Pasteur. Very very simple. So ये फटाफट नोट कर लो, लुइस पास्चर को बेटा सूक्ष्म जैविकी का पिता कहते हैं, जनक कहते हैं। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े कि नहीं बढ़े, जल्दी से बताओ। सबने नोट किया? किसका फुल फॉर्म? अरे किसका बच्चे, किसका? हाँ भैया एकदम क्लियर ना बेटा, डायरेक्ट ही क्वेश्चन आने वाला है सर, डायरेक्ट इसी को बता रहा हूं। चलो आगे देखो बेटा, अगला एक क्वेश्चन आता है, अगला क्वेश्चन सुनो, डायरेक्ट आंसर लिखो बेटा, वेरी वेरी सिंपल है, डायरेक्ट यही पढ़ना है हमें। आधुनिक जीवाणु विज्ञान के जनक, बेटा पुराने समय के जीवाणु विज्ञान के जनक कौन थे? पुराने समय के जीवाणु विज्ञान के जनक बताओ, एंटोनी वान लीवेनहॉक। लेकिन बेटा आधुनिक जी, अभी मैं दे दूंगा फोटो बेटा, कपिल अभी मैं फोटो खींचने के समय दूंगा। आधुनिक जीवाणु विज्ञान बेटा, आधुनिक जीवाणु विज्ञान का बोलो जनक कौन है बेटा? आधुनिक जीवाणु विज्ञान का जनक है रॉबर्ट कोच। ये कौनों के कोच नहीं थे, वैज्ञानिक थे बेटा, और इनको बोलते हैं आधुनिक जीवाणु विज्ञान के जनक। आधुनिक जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है बच्चों? रॉबर्ट कोच। कौन से कोच? Robert Koch. चलो सबने क्लियर कर लिया। चलो एक और क्वेश्चन बताते हैं, देखो बेटा, हाँ एक और क्वेश्चन, हैंस क्रिश्चियन ग्राम एक साइंटिस्ट थे बेटा, इन्होंने जीवाणुओं को ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव में बांटा। सो एक साइंटिस्ट थे बेटा हैंस क्रिश्चियन ग्राम, इन्होंने जीवाणुओं को दो प्रकार में बांटा था बेटा, स्टेन करके, उन्हें रंग कर, अभिरंजित करके। सो आपके हैंस क्रिश्चियन ग्राम ने बेटा, चलो थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम था, सही हो गया, सही हो गया बेटा। सब लोग आंसर करो, जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है बेटा? इसके बाद बताओ बेटा सूक्ष्म जैविकी के जनक कौन है? नहीं बताया तो प्यारे बच्चों मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा भाई, आप नहीं बताए तो हम किस दिन काम आएंगे, ठीक है। सूक्ष्म जैविकी के जनक का नाम बताओ। कोई बात नहीं, वीडियो चल गई बेटा, वीडियो चल गई, थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम है बट कोई नहीं, थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम है, सही हो जाएगा। चलो लास्ट क्वेश्चन बताओ, आधुनिक जीवाणु विज्ञान के जनक, आधुनिक जीवाणु विज्ञान के जनक बेटा ये किसी किताब।
चलो, अरे यार, हाँ ठीक है ठीक है, चलो सब लोग सही है फिलहाल अभी, ठीक है यार। ये नेटवर्क ना कभी कभी बेचारा, कभी कभी नेटवर्क भी कहता है अरे सर जी, हाँ भाई चलो क्या बात है, हाँ अभी अभी सही है सब, अभी सही है। <laughs> है ना, सब कुछ सही है। अच्छा भाई इसका आंसर, इसका आंसर, आंसर बताओ फटाफट, आंसर बताओ सब लोग, आंसर बताओ जल्दी से। जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है बेटा? एंटोनी वान लीवेनहॉक। सूक्ष्म जैविकी के जनक कौन है बेटा? लुइस पास्चर। कौन से पास्चर? Louis Pasteur. आधुनिक जीवाणु विज्ञान के जनक कौन है बच्चों? रॉबर्ट कोच। तो ये तीन इसका आंसर हो जाएगा। बोलो सब लोगों को मेरी बात समझ में आ गई है क्या? बोलो आ गई है क्या प्यारे प्यारे बच्चों? तो आगे बढ़े, इसके बाद आगे पढ़ना शुरू करें। अब बच्चों मैं आपको इसके बाद पढ़ाऊंगा जीवाणुओं के कुछ सामान्य से लक्षण। चलो सो इतना, हाँ वेरी गुड, सब लोग, सब लोग बताओ मुझे फटाफट। Antony van Leeuwenhoek, Louis Pasteur और बच्चे कह रहे हैं सर रॉबर्ट हुक। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा बेटा, सबको क्लियर है, क्या बात है बेटा। तो सब लोग एक बार मुझे बताओ, यस सर क्लियर है। अच्छा फोटो खींचना है, फोटो भी खींचना है बच्चों को, तो भैया ये फोटो यार खींच लो, इसी में से खींच लो, आंसर तो लिख लोगे भाई अब इतना तो, हाँ आंसर तो लिख लोगे भाई। अब ये जीवाणु विज्ञान के जनक का नाम एंटोनी वान लीवेनहॉक, और भाई एंटोनी वान लीवेनहॉक लिख लो आगे। इसके जनक के नाम बेटा लुइस पास्चर, और इसके बेटा आपके जनक का नाम क्या हो जाएगा बेटा? रॉबर्ट कोच। बता दिया हूं, ये तो बहुत सिंपल सी बात है। चलो आगे बढ़े, अब सुनो, अब सुनो और आगे चलो पढ़ते हैं। अब पढ़ते हैं जीवाणुओं के सामान्य लक्षण। क्या पढ़ते हैं? जीवाणुओं के सामान्य लक्षण। सो सबसे पहले बच्चों जीवाणु सर्वव्यापी होते हैं। आय गजब, क्या बात है सर, याद हो गया, क्या बात है, बहुत बढ़िया बेटा। बेटा जीवाणु सर्वव्यापी हैं। अब देखो कितने गजब, कितने बढ़िया इंसान है ये, जहां पाते हैं वहां लौटने लगते हैं बेटा, मतलब जहां पाते हैं वहीं रहने लगते हैं। सर्वव्यापी का मतलब ये सब जगह रहते हैं बेटा, सब जगह। तुम इनको कहां ढूंढना चाहोगे, इनको चले जाओ तो मोहल्ले में भी मिल जाएंगे। ये बेटा ये आपको चाइना में मिल जाएंगे, इंडिया में भी मिल जाएंगे, ये सर्वव्यापी हैं, ये हर जगह पाए जाते हैं। चलो सो ये आपको बेटा सभी जगहों पर पाए जाते हैं। क्या बात है, आए श्वेता क्या लिखी हो?
क्या पूछ रही हो? नाग का नाम? कौन सा नाग? वो अपने यहाँ का किंग कोबरा? <laughs> किंग कोबरा का नाम पूछ रही हो क्या? क्या पूछ रही? मुझे लगता है वही पूछ रही हो तुम। किंग कोबरा का नाम होता है नाजा नाजा, ठीक है, किंग कोबरा, किंग कोबरा हमारे यहाँ का किंग कोबरा बेटा, नागा नाजा। हाँ भाई यही पूछ रही हो ना? अरे नाजा नाजा है भैया, चलो कौनो बात नहीं। हाँ ना, अचानक तुमको किंग कोबरा के भैया कहाँ याद हो गई अचानक? नाजा नाजा, हाँ भाई नाजा नाजा। चलो आगे देखो हम। तो जीवाणु का पहला लक्षण बच्चों क्या है? जीवाणु का पहला लक्षण है कि ये सर्वव्यापी होते हैं। अरे ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव, ठीक है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव पढ़ेंगे उसमें। बेटा जीवाणु सबसे पहले तो आपके सर्वव्यापी होते हैं। सर्वव्यापी का मतलब सभी जगहों पर पाए जाते हैं। अब बेटा जो जीवाणु होंगे इनकी कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है बेटा? इनकी कोशिका भित्ति बनी होती है पेप्टाइडोग्लाइकेन की। जीवाणु की कोशिका भित्ति बोलो किसकी बनी होगी? पेप्टाइडोग्लाइकेन बेटा। जीवाणु की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? पेप्टाइडोग्लाइकेन की बनी होती है बेटा। जीवाणु जो होते हैं बेटा, जीवाणु, जीवाणु में आपको बेटा गाल्जी बॉडी, माइटोकॉन्ड्रिया ये कुछ ना मिलेगा बेटा। जो जीवाणु होता है बच्चों इसके अंदर गाल्जी बॉडी, माइटोकॉन्ड्रिया कुछ नहीं पाया जाएगा। सब लोग मुझे बताओ, इतनी बातें क्लियर है एकदम? हाँ भाई सब लोग मुझे बताओ फटाफट, इतनी बातें सबको क्लियर हैं? क्या बात है बेटा, सब लोग बताओ। हाँ भाई क्लियर क्लियर क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आते हैं, ठीक है। अगला लक्षण देखो बेटा, जीवाणुओं में आपको सबसे पहले बेटा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं, सब लोग लिखते चलना बेटा, सब लोग लिखते चलना, क्योंकि बच्चों अगर नीट क्वालिफाई करना है तो ये सभी पॉइंट को नोट करते चलना। सबसे पहले जीवाणुओं के लक्षण, ठीक है। सो आज जीवाणुओं के जितने लक्षण हो जाएंगे हो जाएंगे, बाकी लक्षण हम लोग अगली क्लास में पढ़ेंगे। सो जीवाणु का पहला लक्षण बोलो क्या है? सर्वव्यापी है बेटा। ये क्या है? सर्वव्यापी। जीवाणु आपके बेटा सब जगह पाए जाते हैं, सर्वव्यापी होते हैं, सर्वव्यापी। जीवाणु बेटा क्या होते हैं? सर्वव्यापी होते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा सही से लिख दूं मैं, सर्वव्यापी होते हैं। फटाफट लिखो। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर सर्वव्यापी को इंग्लिश में क्या बोलेंगे?
अरे भाई किसको, कौन भैया? Hindi_medium का बच्चा ना थकता है ना रुकता है, कॉस्मोपॉलिटन। जीवाणु सर्वव्यापी होते हैं बेटा, इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कॉस्मोपॉलिटन। सुनो, अब जो जीवाणु होंगे बेटा ये आपके क्या होंगे, इनकी कोशिका भित्ति बनी होती है पेप्टाइडोग्लाइकेन। जीवाणुओं के लक्षण में अगला लक्षण लिखो बेटा, इनकी कोशिका भित्ति बनी होगी पेप्टाइडोग्लाइकेन, पेप्टाइडोग्लाइकेन की बनी होगी। क्या बात है, सब लोग नोट कर रहे हो बेटा? ओके ओके ओके, चलो अगला लक्षण सुनो बेटा, अगला लक्षण सुनो। जीवाणु बेटा, जो जीवाणु होंगे इसमें झिल्ली युक्त कोशिका अंग नहीं पाए जाते। अब आप बोलोगे सर ये कौन से कोशिका अंग है, तो अभी मैं आपको बताता हूं। झिल्ली युक्त कोशिका अंग, झिल्ली युक्त कोशिका अंग का मतलब समझते हो? गाल्जी बॉडी, माइटोकॉन्ड्रिया, ये कौनों नहीं पाए जाते हैं बेटा आपके किसमें? जीवाणु में। तो इनमें गाल्जी काय, गाल्जी बॉडी चाहे बोलो, गाल्जी काय, इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया कुछ नहीं मिलेगा बेटा इसमें। बेचारा एकदम, बेचारा क्या है, बेचारा एकदम सीधा साधा है, इसके पास कुछ नहीं है। ठीक है, सब लोग लिखो, झिल्ली युक्त कोशिकांग इसमें अनुपस्थित होता है। इसमें क्या होता है बेटा? अनुपस्थित होता है। नोट करो, फोटो खींचो, फोटो खींचो, फोटो खींचो, जल्दी से फोटो खींचो बेटा, जल्दी से तीन लक्षण की पहले फोटो खींचो जल्दी से। सभी प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से फोटो खींच लो इसकी, बेचारे की, मतलब कितना सीधा साधा है, इसके पास कुछ नहीं है। हाँ कितना सीधा साधा है, इसके पास बेचारे के पास कुछ नहीं है। देखो ना तो माइटोकॉन्ड्रिया है ना तो गाल्जी काय है, कितना सीधा साधा इंसान है एकदम। हाँ भाई क्लियर। चलो सो बेटा आज ऐसा करते हैं, आज तीन ही लक्षण पढ़ेंगे क्योंकि आ, इसके बाद अभी और भी क्लासेस चलनी है। सो आज हम लोग यहीं तक इसको पढ़ेंगे और डीपीपी, डीपीपी पर आ जाते हैं, थोड़ा डीपीपी पर आ जाते हैं और डीपीपी सॉल्व करेंगे, ठीक है। सो आज इसको यहीं तक करते हैं क्योंकि अभी अगली भी क्लास चलनी है, तो इसको फिर हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। इसके आगे बेटा अब जीवाणुओं के लक्षण अगली क्लास में कंटिन्यू करूंगा मैं इसे, ठीक है। चलो वेरी गुड ना, क्लियर है? हाँ क्लियर है ना? हाँ डीपीपी पर आ जाते हैं बेटा, अगली क्लास में पूरा कराएंगे भाई, अगली क्लास में जीवाणुओं का लक्षण पूरा कराऊंगा, ठीक है, वो पूरा खत्म हो जाएगा, बहुत थोड़ा सा बचा हुआ है। सुनो अब बेटा डीपीपी पर चलो आ जाओ। तो आज के डीपीपी पर कौन कौन टॉप करेगा? आज के डीपीपी पर देखते हैं कौन कौन टॉप करेगा भाई, जो जो मेहनत करेगा वही करेगा टॉप। चलो सो पहला क्वेश्चन सुनो, जीवाणु की खोज किसने की थी? आज सभी बच्चा टॉप करना चाहिए। जीवाणु की खोज सब लोग बताना, सब बच्चे टॉप करना बेटा। और डीपीपी का आंसर कैसे करना है बच्चों? सर हम भी 10 घंटे वाली क्लास करना चाहते हैं। अरे भैया वो 12 वालों की क्लास थी बेटा, 12 वालों को उस दिन पढ़ा दिया गया, ठीक है। सो 11 वालों की क्लास होगी, 11 वालों को जिस दिन मैंने वो सबसे लंबी वाली क्लास रखूंगा 11 वालों के लिए, तो भाई वो फिर आप लोगों के लिए रहेगी और उसमें फिर मैं कम से कम एक दो चैप्टर इकट्ठा पढ़ाऊंगा, ठीक है। सो वो मजे वाली क्लास, बहुत लंबी वाली क्लास जो है वो भी मैं किसी दिन रखूंगा, ठीक है। चलो सो दूसरा क्वेश्चन बताओ, एनिमैलक्यूल्स नाम किसने दिया? एनिमैलक्यूल्स नाम किसने दिया? सब लोग बताइएगा किसने दिया बेटा, ठीक है, सब लोग आंसर करना। तीसरा क्वेश्चन बताओ, जीवाणु नाम किसने दिया? जीवाणु नाम किसने दिया? इसका भी सब लोग आंसर करो, जीवाणु नाम किसने दिया है बेटा, ठीक है, सब लोग आंसर करना। सभी क्वेश्चन का बेटा आंसर वीडियो में कमेंट करके आप करेंगे, सबका आंसर देखा जाएगा कौन कौन डीपीपी में टॉप करेगा। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। सर हम भी पढ़ सकते हैं तेरह घंटे। हाँ भाई बिल्कुल बिल्कुल आप पढ़ सकते हो, क्योंकि Hindi_medium का बच्चा ना थकता है और ना रुकता है, तो भाई है ना, Hindi_medium का सब बच्चा पढ़ सकता है। हाँ वेरी गुड बेटा। चलो अगला सुनो बेटा, अगला क्वेश्चन सुनो, क्वेश्चन नंबर चार सुनो मेरे साथ। आ, बताओ आप लोग मुझे, आ, मिथेनोजेंस, मिथेनोजेंस किन जंतुओं में पाए जाते हैं? किन जंतुओं में पाए जाते हैं? ठीक है, तो इसका भी आंसर करो फटाफट। और लास्ट क्वेश्चन सुनो, ठीक है। सो मेथेनोजेंस बेटा किन जंतुओं में पाए जाते हैं, इसका आंसर करिएगा। और लास्ट क्वेश्चन बच्चों, लास्ट क्वेश्चन, आर्की बैक्टीरिया के प्रकार लिखिए। आर्की बैक्टीरिया के, आर्की बैक्टीरिया के प्रकार के बेटा नाम लिखिए। सर डीपीपी का विनर, अरे भाई डीपीपी का विनर अनाउंसमेंट करूंगा ना शनिवार को। आर्की बैक्टीरिया के नाम लिखिए, प्रकार के नाम लिखिए, आर्की बैक्टीरिया के प्रकार का नाम लिखिए।
ठीक है, चलो तो सब लोग ये सॉल्व करना, सभी लोग ये डीपीपी का आंसर सॉल्व करोगे। डीपीपी का आंसर कैसे सेंड किया जाता है, आपको इन आंसर को वीडियो में टाइप करके, जो वीडियो में कमेंट सेक्शन आता है, ठीक है, सो वीडियो में कमेंट सेक्शन में इन सभी के आंसर को टाइप करिएगा, आंसर सेंड करिएगा। और इस शनिवार बेटा, जो शनिवार होगा, इस सैटरडे को रात को 8 बजे डीपीपी के विनर का अनाउंसमेंट होता है। सो सैटरडे को 8 बजे बेटा आपके डीपीपी के विनर का नाम मैं अनाउंसमेंट करूंगा, ठीक है। तो सब लोग जल्दी से मुझे आंसर करिएगा, ठीक है, ओके। <laughs> भाई जो जो बच्चा आंसर करता है वो सभी बच्चे टॉप करता है। तो जो जो बच्चे आंसर करेंगे वो सब हमारे बच्चे टॉप करेंगे एकदम, ठीक है। सो वेरी गुड बेटा, वाह भैया शिवम मौर्य, बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। चलो सो मिलते हैं कल रात को 8 बजे, और कल का टॉपिक बहुत शानदार वाला है क्योंकि कल मैं आपको जीवाणुओं के प्रकार वगैरह भी पढ़ाऊंगा। तो प्यारे बच्चों अपना ख्याल रखना।